गुड मॉर्निंग चिल्ड्रन बच्चों, आज मैं आपकी हिंदी की अध्यापिका आज आपको हिंदी में पाठ पाँच जहाँ चाहा वहाँ रहा आगे पढ़ाने जा रही हूँ। बच्चों, जैसे आप जानते हैं, हमने पिछली वीडियो में यह पाठ पढ़ना शुरू किया था। बच्चों, जहाँ चाहा वहाँ रहा का क्या अर्थ होता है, चलिए मैं आपको बताती हूँ सब, ठीक है? तो क्या है कि मनुष्य मानव जहाँ कुछ पाने की इच्छा रखता है, वह उसका रास्ता अपने आप ही ढूंढ लेता है, ठीक है? यदि उसके अंदर आत्मविश्वास और दृढ़ शक्ति हो तो वह उस रास्ते को अपने आप ढूंढ लेता है, ठीक है बच्चों? तो इस पाठ में ईला नाम की लड़की है जो अपंग है, परंतु वह आत्मविश्वास से भरपूर है, ठीक है? तो उसके अंदर हिम्मत बहुत है, वह किसी भी काम को देखकर पीछे नहीं हटती। अपंग होने पर भी वह सभी काम को, ठीक है, हिम्मत से करती है, ठीक है बच्चों। तो इसलिए इस पाठ का नाम जहाँ था वहाँ रहा है, ठीक है कि तो बच्चों इस पाठ से हमें भी यह सीख मिलती है ईला को देखकर कि हमें किसी कभी भी किसी काम को देखकर हार नहीं माननी चाहिए, ठीक है। हमें हिम्मत से उस काम को करना चाहिए, चाहे वह काम कितना भी मुश्किल क्यों ना हो, ठीक है। तो बच्चों मैंने आपको ये पाठ पढ़ाया था, ठीक है। एक बार मैं आपको दोबारा पढ़ा देती हूँ। मलमली धोती का बादामी रंग खिल उठा, किनारों पर कसूती के टांकों से पिरोई हुई बेल थी, पल्लू पर भरवा टांके अपना कमाल दिखा रहे थे, सुनहरे रूपहरे बेल बूटों में से जान आ गई थी मलमल में, ठीक है। इन बेल बूटों को सजाया था इला सचानी ने। इला की हिम्मत की अनूठी मिसाल है ये कढ़ाई के नमूने, ठीक है बच्चों। तो अब मैं आपसे प्रश्न पूछती हूँ, क्योंकि ये पाठ मैंने आपको पहले पढ़ा दिया है यहाँ तक का। तो बच्चों आप बताइए मुझे कि ये बेल बूटों की कढ़ाई कौन कर रहा था, तो आप क्या लिखेंगे, क्या लिखेंगे बच्चों इसका उत्तर? ईला, ठीक है। और वो किस पर यह कढ़ाई कर रही थी, ठीक है, तो वह किस पर कर रही थी? मलमली धोती पर यह कढ़ाई कर रही थी, ठीक है। अगर मैं आपको इस इन पंक्तियों में से पूछूं कि ईला के बारे में एक पंक्ति बताओ या वाक्य बताओ जो आपने इनमें से पढ़ा है, तो आप क्या लिखेंगे बच्चों? ईला हिम्मत की अनूठी मिसाल है, ठीक है। अब क्यों थी बच्चों वो अनूठी मिसाल, क्यों? क्योंकि उसके हाथ देखो यहाँ पे बच्चों, हाथ अपंग होते हुए भी वह पैरों से अपना काम कर रही थी, ठीक है। तो वो एक अनूठी मिसाल हुई ना हिम्मत की, ठीक है, कि पैरों से उसने हार नहीं मानी, ठीक है। तो आगे देखिए, ये पाठ मैंने यहाँ तक मैंने बच्चों आपको पहले पढ़ा रखा है, इसलिए मैं आपको थोड़ा शॉर्ट में इसके बारे में बता रही हूँ। तो बच्चों मैं आपसे इस यहाँ पे प्रश्न पूछूँगी, आप उसके आंसर सोचिए, ठीक है। तो ईला कितने साल की थी? तो कितने साल की थी ईला? छब्बीस साल की, ठीक है बच्चों। तो ये यहाँ पर इसके आपके अति लघु प्रश्न उत्तर बन रहे हैं, ठीक है। तो आप ध्यान से सुनते रहिए कि इसमें कौन कौन से प्रश्न बनते हैं, ठीक है। कितने साल की थी ईला? ईला छब्बीस साल की थी, ठीक है। वह कहाँ रहती थी बच्चों? तो क्या लिखेंगे? ईला गुजरात के सूरत ज़िले में रहती थी, ठीक है। अब आपसे मैं पूछा कि ईला का बचपन कहाँ पर बीता? तो ईला का बचपन अमरेली ज़िले के राजकोट गांव में अपने नाना के यहाँ पर बीता था, ठीक है बच्चों। तो ये इसके प्रश्न बन रहे हैं यहाँ पर। अब ईला, अब ये आप, अब मैं आपसे पूछूं कि मोहल्ले के बच्चे कौन-कौन से खेल खेलते थे, तो आप क्या लिखेंगे? मोहल्ले के बच्चे क्या खेलते थे? मिट्टी की आड़ी तिरछी लकीरें, पत्तों से पिटपटी बजाना, गिट्टे खेलना, झूला झूलना, ठीक है, ये सभी खेल खेलते थे, ठीक है। तो उनको देखकर ईला का क्या मन करता था बच्चों? तो उनको देखकर ईला का मन भी खेलने के लिए करता था, ठीक है। अब तो ईला उनका साथ देती थी, ईला उनका कुछ खेल में तो उनका साथ देती थी, परंतु कुछ में नहीं दे सकती थी। तो अब मैं पूछूं बच्चों कि वह कौन-कौन सा खेल खेल सकती थी बच्चों के साथ, तो आप क्या लिखेंगे, कौन सा आएगा? तो वह अपने साथियों के साथ पकड़म पकड़ाई और विष अमृत का खेल खेल सकती थी, ठीक है। समझ आ गया बच्चों? अब आगे देखिए, उसने अपने पैरों से काम करना सीखा। तो ईला ने क्या बोलते हैं उसको, कौन कौन से काम करती थी बच्चों ईला? ईला दाल भात खाना, दूसरों के बाल बनाना, फर्श बुहारना, कपड़े धोना, तरकारी काटना, यहाँ तक कि तख्ती लिखना, ठीक है। तो ये सभी काम जो ईला है वो क्या करती थी, अपने आप करती थी, ठीक है। उसके बाद क्या है, ईला ने कहाँ पर दाखिला लिया बच्चों? ईला ने एक स्कूल में दाखिला लिया, ठीक है। लेकिन उसको वहाँ पर कुछ परेशानी हुई। अब परेशानी तो होगी ना बच्चों उसको, क्यों होगी उसको? अब मैं पूछूं कि ईला को स्कूल में दाखिला लेने पर क्यों परेशानी हुई, क्यों हुई थी बच्चों, बताओ, सोचो। हाँ, तो क्यों हुई थी उसको परेशानी? क्यों? क्योंकि उसके हाथ अपंग थे, ठीक है। तो इसलिए उसकी सुरक्षा को लेकर चिंता थी स्कूल में। वह काम करने की गति उसकी कम थी, परंतु कुछ काम तो वह बहुत ही फुर्ती से कर लेती थी। अब ईला कौन सी परीक्षा पास नहीं कर पाई थी बच्चों? तो ईला दसवीं कक्षा की परीक्षा पास नहीं कर पाई थी। अब क्यों नहीं पाई थी बच्चों, क्यों नहीं कर सकी थी वो दसवीं कक्षा की परीक्षा, क्यों? क्योंकि उसे नहीं पता था कि ऐसे बच्चों को अतिरिक्त समय।
जानकारी ईला को नहीं थी। ठीक है बच्चों, चलिए तो ये पाठ मैंने आपको पिछली, यहाँ तक मैंने आपको पिछली वीडियो में पढ़ाया था। अब हम पढ़ते हैं आगे। आगे देखिए बच्चों, आ, उसकी माँ और दादी कशीदाकारी करती थी। ठीक है, कढ़ाई का काम उसकी माँ और दादी, वह उन्हें सुई में रेशम पिरोने से लेकर, ठीक है, बूटियाँ उकेर उकेरते हुए देखती थी। मतलब बूटियाँ ऐसे बनाते हुए डिजाइन उनको देखती। ना जाने कब उसने कशीदाकारी करने की ठान ली। ठीक है, कशीदाकारी करने की ठान ली, मन बनाया, ठीक है, ठान लिया उसने कि मैं भी यह काम करूँगी। यहाँ भी उसने अपने पैरों के अंगूठों का सहारा लिया। ठीक है, तो बच्चों अब मैं आपसे पूछूं कि ईला ने कशीदाकारी करने के लिए किसका सहारा लिया? तो अपने पैर के अंगूठों का सहारा लिया। ठीक है, दोनों अंगूठों के बीच सुई थामकर, सुई थामकर मतलब सुई, सुई पकड़कर रखकर, ठीक है, दोनों अंगूठों के बीच ऐसे सुई को क्या करा उसने, अटका दिया। ठीक है, बीच में उसको कच्चा रेशम पिरोना, ठीक है, कोई आसान काम नहीं था। ठीक है, तो उस सुई में जो रेशम है ना, उस धागे को डालना था। ठीक है, तो वो कोई आसान काम नहीं था। पर कहते हैं ना, जहाँ चाहा वहाँ रहा। तो मैंने अभी आपको बताया ना बच्चों की जहाँ चाहा वहाँ रहा, कि अगर मन में दृढ़ शक्ति हो, उस काम को करने की इच्छा अच्छी हो, तो रास्ता अपने आप ही निकल आता है। ठीक है, उसके विश्वास और धैर्य ने कुदरत को भी झुठला दिया था। ठीक है, तो जो उसके अंदर जो विश्वास और धैर्य था ना, ठीक है, तो उसने जो कुदरत है, प्रकृति है, भगवान ही समझ लो कुदरत, उसको भी झूठा साबित कर दिया था। ठीक है, तो कैसे करा था झूठा साबित बच्चों उसको? क्यों? कुदरत ने उसको हाथों से अपंग बनाया था, लेकिन उसने हाथ से वो काम ना कर कर किससे करके दिखाया कुदरत को? पैरों से कर कर दिखाया। ठीक है, तो कुदरत भी क्या हो गया, उसके सामने झूठा साबित हो गया। पंद्रह सोलह साल की होते होते ईला काठियावाड़ी कशीदाकारी में माहिर, माहिर मतलब क्या होता है बच्चों, ट्रेन। ठीक है, किसी चीज़ में माहिर होना, उस्ताद हो जाना। ठीक है, मा, उस, वो माहिर हो गई। ठीक है, तो पंद्रह सोलह साल की, और कैसे हुई वो? सिर्फ अपनी माँ और दादी को देखकर ही सीख रही थी वो। सोलह साल की होते होते ईला कठियावाड़ी कशीदाकारी में माहिर उस्ताद हो गई। किस वस्त्र पर, किस वस्त्र मतलब किस कपड़े पर, ठीक है, किस तरह के नमूने बनाए जाते हैं, ठीक है, नमूने मतलब डिजाइन की कौन सी कढ़ाई का डिजाइन बनाना जा, जाना चाहिए, कौन से रंगों से नमूना खिल उठेगा, कि कौन से रंग करने पर जो उसने नमूना डिजाइन बनाया है वो अच्छा लगेगा। करते हैं ना बच्चों, जब हम कोई भी डिज़ाइन बनाते हैं तो उसमें पहले हम कलर रंग देखते हैं कि किससे ये बहुत अच्छा लगेगा। ठीक है, तो खिल उठेगा।
और टांके कौन से लगे हैं, यह सब वह समझ गई थी, ठीक है। कि और कौन कौन से टांके लगाने हैं, मतलब कढ़ाई के लिए टांके लगाने हैं, यह सब उसको समझ में आ गया था, ठीक है। आगे देखिए, एक समय ऐसा भी आया अब उसके द्वारा काढ़े गए परिधानों की प्रदर्शनी लगी, ठीक है। कि उसने जोन जोन से ये कढ़ाई के काम किए थे ना परि, ठीक है, उनकी प्रदर्शनी होता है बच्चों, एग्जीबिशन जो लगाते हैं ना, ठीक है, वो लगी। इन परिधानों में, ठीक है, कठियावाड़ी के साथ साथ लखनऊ और बंगाल भी झलक रही थी, ठीक है। तो उसने जो ये वस्त्र बनाए थे कढ़ाई के ना, ठीक है, तो वो परिधानों में कठियावाड़ी के साथ साथ लखनऊ और बंगाल की जो कढ़ाई है उसकी झलक भी दिखाई दे रही थी। ईला ने कठियावाड़ी टांकों के साथ साथ कई टांके भी इस्तेमाल किए थे, ठीक है। तो उसने जो काठियावाड़ी टांकों है ना, उसके साथ साथ कई टांके भी बनाए थे। पत्तियों को चिकनकारी से सजाया था, जो पत्तियाँ हैं उनको किससे सजाया था, चिकनकारी, ठीक है, जो चिकन की कढ़ाई है। डंडियों को कांथा से उभारा होता है, कढ़ाई का ही होता है एक धागा, ठीक है, उस उससे बनाया था। पशु पक्षियों की ज्यामितीय ज्यामितीय आकृति आकृतियों को कसूती और जंजीरों से उठा रखा था, ठीक है। तो जो उसकी पशु पक्षी की जो आकृतियाँ हैं ना, जो उसने उनके नमूने बनाए थे, तो उनको कसूती और जंजीर से उठा रखा था, उस पर कसूती और जंजीर से कढ़ाई की थी। पारंपरिक मतलब पुराने डिजाइनों की यह नवीनता सभी को बहुत भाई, ठीक है। पारंपरिक मतलब होता है बच्चों पुराने जो ये डिजाइन थे उसको उसने नवीनता मतलब नए तरीके से बना दिया था, ठीक है। तो यह सबको बहुत भाई मतलब बच्चों बहुत ही पसंद आई थी, ठीक है। ईला के पाँव अब रुकते नहीं थे, तो किस लिए नहीं रुकते थे उसके पाँव, कढ़ाई करने में, ठीक है। आँखों में चमक, उसकी आँखों में क्या थी, चमक थी। होठों पर क्या थी, मुस्कान। और अनूठा विश्वास लिए वह सुनहरी रूपहली बूटियाँ उकेरते नहीं थकती थी, उभारते मतलब उकेरते, ठीक है, तो वो उनको नहीं थकती थी, ठीक है। तो बच्चों ये हमारा पाठ यहीं पे आज ख़त्म हो गया है, ठीक है। तो इसमें बच्चों आपने क्या सीखा इस पाठ से, हमें इस पाठ से क्या शिक्षा मिली? तो बच्चों इस पाठ से हमें यह शिक्षा मिली। इस प्रश्न को आप अपने आप लिखेंगे, ठीक है। मैं आपको ये प्रश्न इसमें इस वीडियो से बता रही हूँ, ठीक है बच्चों। तो इस पाठ से आप पहले प्रश्न लिखिए बच्चों, चलिए कि हमें इस पाठ जहाँ चाहा वहाँ रहा पाठ से क्या शिक्षा मिलती है। तो बच्चों इसका उत्तर लिखिए, हमें जहाँ ईला को देखकर इस पाठ से यह शिक्षा मिलती है कि हमें कभी भी किसी कार्य को देखकर हार नहीं माननी चाहिए। हमें हर काम को, ठीक है, हर मुसीबत को का सामना दृढ़ विश्वास और आत्म शक्ति से करना चाहिए, ठीक है। अगर हमारा मन मजबूत होगा उस काम को करने के लिए तो हम वह काम आसानी से कर पाएंगे, ठीक है। कोई भी काम हमारे लिए मुश्किल नहीं होगा, ठीक है। तो इस पाठ से हमें यह शिक्षा मिलती है, ठीक है। बच्चों, अगर आप देखिए, आप किसी, अगर आप किसी काम को पहले ही देखकर डर जाएंगे कि नहीं यह काम तो बहुत मुश्किल है, हमसे नहीं होगा, ठीक है, तो वो काम कैसे होगा। अब जैसे आपकी परीक्षा ही आती है बच्चों, अगर आप पहले से ही हार मान जाएंगे कि इतना हम नहीं, हमसे नहीं होगा, ठीक है, लेकिन अगर आप अपना दृढ़ विश्वास बना लें कि नहीं हमने पढ़ना है, मैंने परीक्षा में अच्छे अंक लाने हैं, ठीक है, तो आपको कोई भी नहीं हरा सकता, ठीक है। आपको इसलिए हर काम को धैर्य के साथ और अपने विश्वास के साथ, अपने ऊपर पूरा विश्वास होना चाहिए, उसके साथ यह काम करना चाहिए, ठीक है बच्चों। तो ये पाठ था। अब मैं आगे आपको इसकी कार्यपत्रिका दिखाती हूँ कि मैंने आपको, ठीक है। तो बच्चों, यह कार्यपत्रिका है जो यह आपकी जमा नहीं किए जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने आपको ये लघु प्रश्न उत्तर दिए हैं, ठीक है। तो ईला या ईला जैसी लड़की यदि तुम्हारी कक्षा में दाखिला लेगी तो तुम्हारे मन में कौन-कौन से प्रश्न उठेंगे, ठीक है, कि वो अपना घर का काम कैसे करेगी, कपड़े कैसे पहनेगी, बनाएगी, लिखेगी कैसे, क्यों? क्योंकि उसके जो हाथ हैं वो क्या हैं, अपंग हैं। इस लेख को पढ़ने के बाद क्या तुम्हारी सोच में बदलाव आया है? तो आया है, ठीक है। आप लिखेंगे, मैं आपको थोड़ा शॉर्ट में बता रही हूँ। हाँ, हमें कभी किसी को कमज़ोर नहीं समझना चाहिए, ठीक है। हमें काम सहानुभूति से करने चाहिए, ठीक है। आगे देखिए, ईला ने, ईला की कशा, वो कशीदाकारी में क्या खास बात थी, तो आप यही लिखेंगे। उसमें कठियावाड़ी के साथ लखनऊ और बंगाल की झलक भी देखने को मिलती थी, ठीक है। तो आप इसको अपने आप लिखेंगे। ईला को लेकर स्कूल वाले चिंतित क्यों थे, तो उसकी सुरक्षा को लेकर, वह काम कैसे करेगी, इसी सभी को आप इसमें लिखना है, ठीक है। यदि उसे यह परेशानी ना हो तो इसके लिए आपने विद्यालय में क्या-क्या बदलाव किए हैं, तो हम विद्यालय में कुछ सहायक नियुक्त कर सकते हैं। सहायक मतलब जो उसका सहायता करें ऐसे, ठीक है, जो सभी काम में ईला जैसे छात्रों की सहायता करें, ठीक है। बच्चों, अभी अभ्यास कार्य है, ईला के हाथ अपंग थे, सही या गलत लिखना है, तो क्या आएगा, सही, ठीक है। पंद्रह सोलह साल की ईला काठियावाड़ी में माहिर हो चुकी थी, सही। तो किसको देखकर हुई थी वो सही, उसमें काठियावाड़ी में माहिर, अपनी और दादी को। ईला कार्य को देखकर जल्दी हार मान जाती थी, तो बच्चों क्या आएगा इसका, गलत, ठीक है। ईला ने दसवीं की परीक्षा पास कर ली थी, गलत, नहीं कर पाई थी ना वो, ठीक है। ईला आत्मविश्वास की अनूठी मिसाल थी, तो क्या आएगा, सही। अब ये क्वेश्चन देखिए बच्चे, सो, बच्चों सोचिए और लिखिए। ईला के व्यक्तित्व के बारे में कोई ठीक है, कोई कुछ वाक्य लिखने हैं आपने, ठीक है। तो कोई भी आप इसमें अभी इला की कठियावाड़ी को लेकर बच्चों, इला, सॉरी बच्चों, इला के व्यक्तित्व के बारे में आप यहाँ पे कोई भी, बच्चों मैं क्वेश्चन बता रही हूँ आपको, चार वाक्य लिखेंगे, ठीक है बच्चों। तो आप लिखेंगे इला बहुत ही, एक तो आप लिख सकते हैं इला हाथों से अपंग थी, इसलिए होते हुए भी वह अपना सारे कार्य किससे करती थी, पैरों से करती थी। उसमें विश्वास और धैर्य बहुत था, वह आत्मविश्वास से भरपूर थी, वह किसी भी काम को देखकर हार नहीं मानती थी, ठीक है। तो इस प्रकार आप ये पाठ से देखकर सभी इसका उत्तर लिखेंगे, ठीक है बच्चों। उम्मीद है आपको यह पाठ समझ आ गया होगा, ठीक है। तो आप यह कार्य अपनी पुस्तिका पर ध्यान से कीजिए। धन्यवाद।